जय हिंद प्यारे दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष दिल्ली में दोस्तों वैकेंसी आउट हुई है। उसके लिए मैंने पर्टिकुलर ये वीडियो बनाई थी जिसमें आपके कमेंट सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा मैसेज आ रहे थे कि सर इसको अप्लाई कैसे करना है, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, जिसके लिए मैं ये वीडियो पर्टिकुलर लेके आ गया हूँ दोस्तों, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, ministry of AYUSH central council for research in Ayurvedic sciences में वैकेंसी आउट हुई है। 12th पास, ग्रेजुएट लेवल सबके लिए वैकेंसी है दोस्तों, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना और सबके साथ शेयर जरूर कर देना और समझ लेना अच्छी तरीके से अप्लाई कैसे करना है। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो पोस्ट निकली है जिसमें 12th पास मांगा है, ज़्यादा से ज़्यादा एज होनी चाहिए 40 साल। अब बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो रहे थे कि सर क्या 40 से कम वाले नहीं भर सकते क्या? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, 18 साल से और 40 साल के बीच अगर आपकी एज है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी मिलेगी सोलह हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से। अगली पोस्ट की बात करते हैं तो डाटा असिस्टेंट की पोस्ट है। जो डेटा असिस्टेंट की पोस्ट है इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है, सिंपल ग्रेजुएशन, आपने किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन की हुई है आप एलिजिबल रहेंगे दोस्तों। और आपको एमएस ऑफिस का ज्ञान होना चाहिए, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को चलाना आना चाहिए दोस्तों। टाइपिंग की बात करें तो 35 वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। सैलरी मिलेगी बीस हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से। देखिए कितनी जबरदस्त वैकेंसी है दोस्तों। एज की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल आपकी एज होनी चाहिए। अब दोस्तों बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो रहे थे कि सर 40 एज कैसे आप डिटरमाइन करेंगे, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपकी कम से कम 21 साल, ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल आपकी एज होनी चाहिए। अगली बात करते हैं अब कि आपको अप्लाई कैसे करना है और जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो कैसे रहेगा। जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था आपको कि आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगा, इसमें कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा और जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगा वो घर से ही आप अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। इसके बाद अप्लाई करने में बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, तो मैं आपको बता दूं एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली आपको उसका प्रिंट आउट निकालना है, उसको फिलअप करना है। उसके जब आप फिलअप कर दोगे तो वो आपको उसकी एक पीडीएफ बनानी है दोस्तों। पीडीएफ बना के आपको मेल करनी है मेल आईडी पे, इस पे जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, और ये ही मेल आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। जब आप मेल करोगे दोस्तों उसके सब्जेक्ट में आपको लिखना है apply for the post of multitasking staff या डेटा असिस्टेंट। देखिए दोस्तों अगर आप डेटा असिस्टेंट के लिए अप्लाई करेंगे तो लिखेंगे apply for the post of या application for the post of data assistant, ठीक है दोस्तों, या application, application for the post of multitasking staff. देखिए ये मेंशन करना बहुत जरूरी है दोस्तों। और इसकी जो लास्ट डेट है 10 मई 2021 है। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट बता देता हूं दोस्तों आपको, C C R A S dot nic dot in इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप वहां पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट एक बार आप जरूर रीड आउट कर लेना फॉर फर्दर क्लैरिफिकेशन के लिए, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट रीड आउट करना आपके लिए बहुत जरूरी होता है दोस्तों, उससे आपको बहुत नॉलेज गेन होती है, इसलिए आप उसको रीड आउट जरूर करना है। इसके अलावा आपको आपका कोई और क्वेश्चन है, सुझाव होता है वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग माई वीडियोज।